Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं krishna. कैसे हैं आप सब लोग? मस्त। पढ़ाई चल रही है जोर शोर से, एग्जाम आ गए हैं। I think सबके सेशनल भी स्टार्ट होने हो चुके हैं लगभग कई कॉलेजेस में और कई जगह स्टार्ट होने वाले हैं। तो चलो कंटिन्यू करते हैं हम लोग चैप्टर नंबर टू, लेक्चर नंबर फोर और acid-base titration का पार्ट नंबर थर्ड। क्लियर है? लेक्चर सीक्वेंस में देख रहे हो, लेक्चर्स को सीक्वेंस में ही देखना तो ज़्यादा बेटर रहेगा, चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगी। सीक्वेंस नहीं पकड़ोगे तो बीच में से हो सकता है कुछ चीज़ें समझ में ना आए। सीक्वेंस पकड़ना, लेक्चर बहुत अच्छे से समझ में आएंगे। चलो चलते हैं आगे, बढ़ते हैं neutralisation curves. देखते हैं आज हम लोग neutralisation curves क्या होते हैं। ओके, समझते हैं पहले हम लोग neutralisation curves. थोड़ा सा प्रोसेस पे आते हैं, जब प्रोसेस समझ में आएगी तो neutralisation curves भी समझ में आएगा। प्रोसेस देखते हैं, हमारे पास प्रोसेस याद है क्या? प्रोसेस याद है? नहीं याद है? आओ देखते हैं क्या किया था हम लोगों ने। हमारे पास एक ब्यूरेट थी, याद आ गया, गुड। जिन लोगों को याद नहीं आया मतलब पढ़ नहीं रहे हैं वो लोग, है ना, पढ़ाई शुरू कर दो भाई। ठीक है, क्या थी? एक ब्यूरेट थी, नीचे क्या होता था? कोनिकल फ्लास्क होता था, इसके अंदर एक सोल्यूशन होता था। क्या होता था? सोल्यूशन होता था। ठीक है, इसके अंदर हम लोग क्या डाल के रखते थे? एक सोल्यूशन होता था। सपोज इसके अंदर हमने एक स्टैंडर्ड सोल्यूशन भरा हुआ है जिसके अंदर क्या है? OH माइनस आयंस। ये जो सोल्यूशन है analyte, this is your analyte. तो अगर ऊपर बेसिक है तो ये कैसा होने वाला है? एसिडिक होगा। इसके अंदर क्या होंगे? H plus ions होंगे। कहानी याद आ गई? उम्मीद कर रहा हूं कहानी समझ में आ गई होगी। ये OH प्लस आयन जो ऊपर से सोल्यूशन डालूंगा मैं, ठीक है ना, क्या कहते हैं इसको हम लोग, इस सोल्यूशन को स्टैंडर्ड सोल्यूशन होता है, ये स्टैंडर्ड सोल्यूशन है जिसको हम लोग टाइट्रेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? टाइट्रेंट कहते हैं। क्लियर है? इसको हम लोग क्या कह रहे हैं? टाइट्रेंट कह रहे हैं। ठीक है, ये एनालाइट है जो ऊपर से ड्रॉप बाय ड्रॉप हम लोग यहाँ गिरा रहे हैं। ठीक है, वो जो हम लोग यहाँ पे ड्रॉप बाय ड्रॉप गिरा रहे हैं, और यहाँ पर हम लोगों ने एक चीज क्या डाल रखी है, इंडिकेटर भी डाल के रखते हैं। खैर इंडिकेटर के बात हम लोग समझ चुके हैं, अब बात समझते हैं इसको जरा। OH माइनस जो यहाँ पे लगातार आ रहे हैं और यहाँ से क्या कंज्यूम कर रहे हैं? H plus ions. तो देखो हो क्या रहा है, जरा बात को समझो, सिंपल सी बात है, प्रोसेस समझ में आ गई है। ऊपर से OH माइनस आयंस आ रहे हैं, नीचे से H plus ions consume हो रहे हैं, मतलब खाए जा रहे हैं। तो अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं किसकी, ये वाला सोल्यूशन, ये सोल्यूशन अभी कैसा है? This is your acidic solution. ये सोल्यूशन तुम्हारा कैसा है? मैं अगर बात करूं तो ये सोल्यूशन कैसा है अभी तुम्हारा? This is एसिडिक है ना, क्षार अम्ल है ना, अभी कैसा ये अम्लीय है, ठीक है, एसिडिक है, ओके। अब ऊपर से जैसे जैसे OH माइनस आएंगे इसके H प्लस खत्म होते चले जाएंगे, ठीक है। मान लो यहां पर हजार H प्लस आयंस थे, ठीक है, ये H प्लस आयंस कितने हैं, हजार हैं, क्लियर। ऊपर से OH माइनस आ रहे हैं, जैसे ही हजार OH माइनस आयन आ जाएंगे, ये हजार के हजार पूरे खत्म होकर के क्या बन जाएंगे, वाटर बन जाएंगे, पानी बन गए। अब क्या यहां पर कोई H प्लस बचा? अब ये एसिड से कैसा हो गया, न्यूट्रल। एसिड से कैसा हो गया, न्यूट्रल। अब थोड़ा सा और ड्रॉप डालेंगे तो क्योंकि अब ये न्यूट्रल हो गया है, ऊपर से क्या आ रहे हैं, OH माइनस आयन, वो यहां पर अब सारा का सारा H प्लस तो खत्म हो चुका है। अब ये सॉल्यूशन के अंदर क्या आना स्टार्ट हो गए, OH माइनस आयंस। तो मेरा जो एनालाइट है वो अब न्यूट्रल से क्या हो जाएगा, बेसिक हो जाएगा। न्यूट्रल से क्या हो जाएगा, बेसिक हो जाएगा। कहानी समझ में आ गई किस तरीके से एसिडिक था ये, न्यूट्रल हुआ, फिर ये बेसिक हो गया। उल्टा भी हो सकता है, अगर मेरा एनालाइट एसिडिक है, सॉरी बेसिक है, फिर न्यूट्रल होगा, वो आप फिर क्या हो जाएगा, एसिडिक हो जाएगा, ऊपर से H प्लस आयन आएंगे और ये एसिडिक हो जाएगा। डिपेंड कर रहा है कि हम लोग टाइट्रेशन किस टाइप का कर रहे हैं। ये कहानी समझ में आ गई है। कहानी चल रही है एसिडिक न्यूट्रल बेसिक। इसी चीज को गौर से समझो, इसी चीज को हम लोगों ने क्या किया है, कुछ नहीं किया है। ये जो एसिड न्यूट्रल बेसिक हो रहा है, इसको हमने ग्राफ पे उतार लिया है। किस पे उतार लिया है, ग्राफ पे। इस चीज को हम लोगों ने क्या किया, हमने रिप्रेजेंट किया ग्राफिकली। ग्राफ समझ में आते हैं? अब ग्राफिकली कैसे रिप्रेजेंट किया, आओ देखते हैं। ग्राफ में हम लोगों ने क्या किया, ग्राफ में हम लोगों ने क्या किया है, हम्म, हम्म, ग्राफ बना लेते हैं। ग्राफ देखो यहां पर क्या रहेगा, मेरे पास एक y एक्सिस, ये कैसी एक्सिस है, y एक्सिस पता है ना, and this is x axis, ये x एक्सिस है एंड दिस इज y एक्सिस। अब देखो सीन क्या है यहां पर, यहां पर कहानी क्या चल रही है, इसको मैंने, अच्छा यहां पर y एक्सिस में मैं क्या रखूंगा, अपने पीएच की वैल्यू, सपोज 2 4 6 8 10 इस टाइप से रख दूंगा मैं अपने जो पीएच की वैल्यूज हैं। यहां पे मैं रखूंगा एमएल, जो ऊपर से इसके वॉल्यूम गिर रहे हैं ना, यहां पे देखो मेजरमेंट रहता है ना, यहां पर क्या रहता है, मेजरमेंट रहता है, यहाँ पर क्या रहेगा, मेजरमेंट रहेगा, है ना, 50 एम एल, फिर 40 एम एल, फिर 30 एम एल, जैसे जैसे नीचे आता जाएगा कितना एम एल इस्तेमाल होता चला जा रहा है, कितना एम एल इसका इस्तेमाल होता चला जा रहा है, मैं उसको यहाँ पर नोट करता चला जाऊंगा। ठीक है, एम एल किसके, स्टैंडर्ड सोल्यूशन का, स्टैंडर्ड सोल्यूशन के एम एल मैं यहाँ पर लिखता चला जाऊंगा। अब क्या करना है, ड्रॉप गिराया। अच्छा, शुरुआत में क्या होता है, पीएच, पीएच कैसे चेक करेंगे, पीएच चेक करने के बहुत से तरीके होते हैं। बहुत सिंपल सा तरीका बता दूं मैं, हमारे पास लिटमस पेपर होता है। क्या होता है लिटमस पेपर, जो सोल्यूशन तैयार किया उसमें डालेंगे, जो कलर आएगा उसको जो रेंज होती है उससे मैच कर लेंगे और हमें पीएच की वैल्यू पता चल जाती है। सपोज एक एग्जांपल ले लेते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का। किसका एग्जांपल ले ले रहे हैं फिलहाल के लिए, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस। अब जरा बात को समझना, ये मेरे पास क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस, ये मेरे पास क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस, और ये मेरे पास क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड। एग्जाम्पल लेके चल रहा हूं, कई तरीके हो सकते हैं। अगर ये स्ट्रॉन्ग एसिड है तो शुरुआत में स्ट्रॉन्ग एसिड होने की वजह से मेरा जो पीएच आएगा वो लगभग वन के नियर अबाउट रहेगा, वन मतलब लगभग जो स्ट्रॉन्ग एसिड का रहता है वो थ्री से जीरो के बीच में काउंट किया जाता है। किसके बीच में काउंट किया जाता है, थ्री से जीरो के बीच में, ठीक है ना। ये मेरी वैल्यू जीरो, ठीक है। अब क्या होगा क्या, देखो जैसे जैसे मैं ऊपर से OH माइनस आयंस को डालूंगा, जैसे जैसे OH माइनस आयन डालूंगा, यहां पर H प्लस आयन कम होते चले जाएंगे, number of H plus ions कम होते चले जाएंगे, तो इसकी जो पीएच की वैल्यू है वो इंक्रीज होती चली जाएगी। यानी कि अब ये एसिड से बेसिक की तरफ बढ़ेगा। तो अब मैं डॉट लगाता चलूंगा, एमएल बढ़ते जा रहे हैं, इसके डॉट लगाते चलेंगे इस तरीके से, बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। और एक टाइम ऐसा आएगा, मैं बता दूं, एक टाइम ऐसा आएगा वो कंडीशन जब जैसे ही क्या हुआ, ये क्या हो गया, बराबर हो गए, पूरी तरीके से न्यूट्रल हो गए। अच्छा अब जरा बात समझना, जिस समय ये न्यूट्रल होने जा रहा होगा, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, जिस समय ये न्यूट्रल होने जा रहा होगा, इमेजिन करो ये एक ड्रॉप में सपोज सौ क्या लेके आ रहा है, OH माइनस आयन लेके आ रहा है। एक ड्रॉप में, बात को समझना बहुत कायदे से, ये मान लेते हैं इसका जो एक ड्रॉप गिर रहा है, इस ड्रॉप में सौ क्या है, अच्छा बेसिकली रखा है तो हम यहाँ पर ले लेते हैं। ये बात बड़े अच्छे कायदे से समझना, तब ये ग्राफ समझ में आएगा। ये फोकस इधर देखो, ऊपर से जब एक ड्रॉप गिरता है तो कितने OH माइनस आते हैं, सौ OH माइनस आते हैं। बात समझ में आ गई। सौ मान लेते हैं, डेढ़ सौ कर लेते हैं, ज्यादा बेटर रहेगा, तो समझने में डाटा आसानी हो जाएगी। कितना ले लें इसको, डेढ़ सौ। तो देखो हुआ क्या, डेढ़ सौ आए, डेढ़ सौ आए, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ करके नीचे H प्लस आयन भी कम होते चले जा रहे हैं। लास्ट में अगर हम एक बात को देखें, ठीक है, डेढ़ सौ आएंगे, फिर डेढ़ सौ आए तीन सौ, फिर डेढ़ सौ आए, फिर डेढ़ सौ आए छः सौ, फिर डेढ़ सौ आए साढ़े सात सौ, फिर डेढ़ सौ आए, कितना हो गया आठ सौ और साढ़े नौ सौ। जब लास्ट में यहां पर कितने बच गए, H प्लस आयन कितने बच गए, मात्र पचास H प्लस आयन बचे रह गए। समझना रहा बात को बहुत कायदे से, यहां केवल पचास H प्लस आयन बचे रह गए हैं, लेकिन ऊपर से जो एक ड्रॉप आएगा उसके अंदर डेढ़ सौ OH माइनस आयंस हैं। कितने माइनस आयन हैं, डेढ़ सौ। अब होगा क्या, ये इसके जो पचास होंगे, इसके जो पचास होंगे, इसको सही से लिख देता हूं मैं, इसके पचास आयन तो इसको कंज्यूम कर जाएंगे, इसके पचास आयन इसको कंज्यूम कर जाएंगे, बाकी सौ OH माइनस आयंस क्या करेंगे, बाकी के सौ इस सॉल्यूशन का जो पीएच है एकदम से बढ़ा देंगे। क्या करेंगे, एकदम से बढ़ा देंगे। तो होता क्या है, जैसे ही ये मेरा न्यूट्रल होता है और उसके बाद मेरा जो ग्राफ होता है ना, ये बच्चों ये ग्राफ तुम लोग देखोगे एक टाइम के बाद एकदम से ऐसा हो जाता है स्ट्रेट। फिर ये अच्छा, ये मेरा क्या था, स्ट्रॉन्ग बेस था, तो बेस कितना होता है, तेरह के आसपास जाएगा, स्ट्रॉन्ग है, चौदह, चौदह से ऊपर तो जाएगा नहीं ना, तो स्ट्रॉन्ग बेस है तो कितना भी OH माइनस आयन डाल लो एक टाइम के बाद तो वो फिक्स हो गया, तेरह या चौदह के बीच में रहेगा, उससे ज्यादा बढ़ेगा नहीं। फिर ये मेरा जो ग्राफ है ये ऐसे करके स्ट्रेट हो जाता है। यानी कि अगर मैं गौर से देखूं, एक बात समझाने की कोशिश कर रहा हूं मैं यहां पर, कि यहां पर एक खास चीज जो पैटर्न तुम लोगों को देखने को नजर आएगा, क्या नजर आएगा देखने को, पैटर्न देखने को नजर आता है। पैटर्न क्या है, ये देखो, अगर मैं यहां पर थोड़ा सा लाइन बना दूं तो ये कुछ ऐसी रहती है लाइन, और ये लाइन बना दूं तो ये कुछ ऐसी लाइन रहेगी। ये दो लाइंस कैसी रहती हैं, पैरेलल रहती हैं। और अगर मैं यहां पर एक लाइन ड्रॉ कर दूं, ठीक है, ये लाइन क्या कर दी मैंने यहां पर ड्रॉ कर दी, थोड़ा सा हाथ से बना रहा हूं तो उतना ये कुछ ऐसे यहां पर आ जाएगा ये, ठीक है ना। तो ये जो दो पैरेलल लाइंस को ये जो कट करती हुई लाइन होगी, मेरा जो इक्विवेलेंस पॉइंट आता है वो इन दोनों के बीच में रहेगा। तो बीच में देखें अगर गौर से तो ये है सेवन, तो ये मेरा पॉइंट देखो बिल्कुल बीचा बीच में आ जाएगा। ये क्या हो गया, ये बिल्कुल बीचा बीच में आ जाएगा। This is my equivalence point. ये मेरे पास क्या रहेगा, इक्विवेलेंस पॉइंट आ जाता है। बीचा बीच में ले लेंगे तो क्या आ जाएगा मेरे पास, इक्विवेलेंस पॉइंट आ जाएगा। तो ये ग्राफ समझना है बच्चों, ग्राफ जो तुमको यहाँ पर, ये तो मैंने ऐसे बना दिया, कई बार तुमको ग्राफ ये ना ऐसा नजर आएगा बुक्स वगैरह में, ये ऐसे करके ऐसे करके ऐसे, और वो बोलेगा यहाँ इक्विवेलेंस पॉइंट है। तो ये एकदम से कैसे स्ट्रेट हो जाता है, ये चीज समझनी थी। ये जो ड्रॉप के हिसाब से मैंने कहानी समझाने की कोशिश की है, ये तुम लोगों को ये बताएगी कि क्यों एकदम से ये ग्राफ मेरा स्ट्रेट हो जा रहा है, ठीक है। ये समझने का तरीका है यहां पर। और ये जो मैंने क्या किया है, इस titration में एनालाइट का जो सोल्यूशन है, इस एनालाइट को, इसको मैंने क्या कर लिया ग्राफिकली, इसके पीएच को और ऊपर से जो स्टैंडर्ड सोल्यूशन आ रहा है उसको ग्राफिकली मैंने क्या कर लिया है, रिप्रेजेंट करके दिखा दिया है। यही है मेरे पास क्या, neutralisation curves. क्लियर है, सिंपल था, कुछ नहीं था। ये कहानी पता है, <coughs> इसी को यहां पे हमने उतार दिया, बन गया मेरे पास क्या, neutralisation curves बन गए। बात समझ में आ गई, क्लियर है, ओके। चलें आगे, अब इसकी थ्योरी देख लेते हैं। चलें आगे, तो क्या होते हैं neutralisation curves, आओ समझने, समझते हैं जरा इसको हम लोग। Titration are often recorded on graph, साफ साफ कह रहा है हम लोग कहां रिकॉर्ड करते हैं इसको, ग्राफ पे रिकॉर्ड करते हैं, कॉल्ड titration कर्व और neutralisation curves, क्योंकि उसका न्यूट्रलाइजेशन वाले पॉइंट पे जाके हमारा पीएच, अ, इक्विवेलेंस पॉइंट आ रहा है, तो हम लोग इसको क्या बोल दे रहे हैं, न्यूट्रलाइजेशन पॉइंट। जिस समय पूरा न्यूट्रल हो जाता है वही मेरा क्या कहलाएगा, इक्विवेलेंस पॉइंट। क्लियर है। In neutralisation curves the pH और pOH is plotted on Y axis. देखो मैंने यहां पर जो कहानी तुम्हें समझाई है, यहां पर मैंने ये सोल्यूशन कैसे ले लिया था, एसिडिक ले लिया था। हो सकता है तुम लोग जो titration कर रहे हो उसमें ये सोल्यूशन कैसा हो, बेसिक हो, ये सोल्यूशन कैसा हो, बेसिक हो, ठीक है ना। तो ये सोल्यूशन अगर बेसिक होगा तो यहां पे क्या आ जाएगा, पीओएच आ जाएगा, यहां पे ml of standard solution H plus के आते रहेंगे। क्लियर है, कोई फर्क नहीं पड़ता। Okay, and number of milli, uh, millilitres of alkali और एसिड, जिसके, uh, जो स्टैंडर्ड सोल्यूशन होगा उसको हम लोग कहां ले लेंगे, एक्स एक्सिस पे ले लेंगे। उसी बात को जो मैंने समझाई है ये वही थ्योरी है। अगर वो चीज समझ में आ गई है तो यही पॉइंट उसको एक्सप्लेन करने हैं एग्जाम में, कुछ नहीं इससे ज्यादा, सिंपल। अगर इंग्लिश लिखने में दिक्कत नहीं है तो कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझ लो, पढ़ाई बहुत आसान होती है, हिंदी में समझ लो केवल उसको, ठीक है ना। फिर तो केवल लिखना है, जो जो स्टेप थे उसको, जितने स्टेप जो मैंने यहाँ बताया इसी को तुम लोग एग्जाम में लिख के वो लिख के आ जाओ, हो गया न्यूट्रलाइजेशन कर्व। फिर इसके थोड़े से टाइप्स हैं, टाइप्स तो बहुत सिंपल है, ऐसे समझा दूंगा चुटकियों में समझ में आ जाएंगे। अभी आओ देखते हैं। The significant, the significant feature, significant अगर समझ में नहीं आता तो लिख लो इंपॉर्टेंट। इसका एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फीचर क्या है, curve is the very sharp and sudden change. एक शार्प और सडन चेंज आता है इन पीएच में, देखा हमने एकदम से सडन चेंज आता है पीएच में।
Near to the equivalence point, जब इक्विवेलेंस पॉइंट आने वाला होगा ऑफ द titration, रीजन क्या है इसका, बिकॉज रीजन मैंने जो समझाया देखो उसी को कैसे लिखा हुआ है, near end point free ions of analyte become less and drop comes from burette contain more ions, hence consume all the ions of analyte at once. ठीक है, साफ साफ वही बात बोल दी कि यहां पर इसके आयंस बचे कम, H प्लस कम बचे, ऊपर से जो OH आया उसमें थे आयंस ज्यादा, वो इसके आयंस को एकदम खा गया सारे। बात समझ में आ रही है? एनालाइट के आयंस को ऊपर से OH माइनस आके एकदम से खा गया पूरे, तो एकदम से क्या हो गया, पीएच की वैल्यू जंप कर जाती है। रीजन समझ में आ गया। For a strong acid and alkali this will occur at pH 7। एक साधारण एग्जांपल याद रखो, स्ट्रॉन्ग एसिड और बेस के केस में ये जो घटना घटती है वो घटना घटती है at pH 7। From the neutralisation curve, neutralisation curve से the initial and final slopes are drawn and a parallel line is drawn. Initial और फाइनल स्लोप, स्लोप मतलब क्या होता है, जो कर्व आ रहा है हमारे पास, ठीक है ना, एक स्लोप ये रहा और एक स्लोप ये रहा, ठीक है ना। स्लोप देखो ये होता है बच्चों, जो ये मान लो ग्राफ ऐसा है ना, तो मैं यहाँ पे ये इसी पैरेलल लाइन खींच दूँ तो ये जो थीटा यहाँ बन के आ रहा है, इस थीटा को ही हम लोग क्या बोलते हैं, स्लोप बोलते हैं। इस थीटा को ही हम लोग क्या बोलते हैं, स्लोप, ठीक है। Parallel lines are drawn such that the midpoint is on the curve. This is the equivalence point. See the graph below. अब ग्राफ जो नीचे दे रखा है, नेक्स्ट स्लाइड में बताता हूं मैं, वही सेम ग्राफ है जो मैंने समझाया है। तो ये बात समझ में आ गई क्या घटना थी, उसी चीज को मैंने यहाँ पर थ्योरी में लिख दिया है, तुम्हारे नोट्स बन जाएंगे इससे इजीली। देखो वही सारी कहानी है, यहाँ पर ये और यहाँ पर ये स्लोप, ये स्लोप, अब इसको समझाने की जरूरत नहीं है, ये बात तुम लोगों को अब समझ में आ गई है। और ये मेरे पास क्या आ गया, इक्विवेलेंस पॉइंट, ठीक है। इस तरह समझा रखा है एसिड और बेस का कर्व लेकर के। कहानी क्लियर है, वही सारी कहानी है, वही ग्राफ है, थोड़ा सा इस तरह बता दिया मैंने। तो एक ग्राफ खुद से बना सकते हो जब न्यूट्रलाइजेशन कर्व को एक्सप्लेन कर रहे हो। अगर कोई खास कर्व को एक्सप्लेन करने को बोल दिया जाएगा तो कहानी पूरी यही लिखनी है, थोड़े से चेंजेस आएंगे, अभी देखते हैं आगे हम लोग। Neutralisation curve can be plotted between the following variables. कौन कौन से किस किस के बीच में कर सकते हैं, या फिर हम लोग कह सकते हैं classification of acid base titration on the basis of neutralisation curve. Neutralisation curve के बेस पे हम लोग acid base titration को इस तरह से क्लासिफाई भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो दो टॉपिक एक साथ तुम्हारे क्या हो जाते हैं, ये कवर अप कर सकते हो इससे। Strong acid, strong base. Strong acid, देखो अच्छा एक चीज ध्यान रखना, जो चीज पहले लिखी जाती है ना ये हमेशा एनालाइट की तरह बिहेव करेगा, वो हमेशा क्या होगा, एनालाइट। और ये हमेशा क्या रहेंगे जो बाद में, वो हमेशा क्या रहेगा, स्टैंडर्ड सोल्यूशन। तो कंफ्यूज नहीं करना कि किसको एनालाइट लेना है किसको स्टैंडर्ड सोल्यूशन लेना है। ये एनालाइट हो गया जो फ्लास्क में जाएगा, ये स्टैंडर्ड सोल्यूशन हो गया जो ब्यूरेट में जाएगा, है ना। कहीं मान लो ऐसे लिखा हुआ है strong acid versus strong base, तो ये मेरा क्या हो जाएगा, एनालाइट, और ये मेरे पास क्या हो जाएंगे, तो मैं देखो बता देता हूँ, लिख देता हूँ एक बारी और, जैसे ये लिखा हुआ है यही कहानी लिखनी है हमको यहाँ पर। ये एनालाइट रहेगा और ये मेरे पास स्टैंडर्ड सोल्यूशन हो जाएगा, ठीक है ना, बीरेट वाला फ्लास्क वाला। अब कुछ भी ले लो यहाँ पर, जो चॉइस है जैसा मर्जी बना लो, weak acid versus strong base जो बना लो, strong base versus weak acid, ठीक है ना, <coughs> जैसा मर्जी बनाओगे वैसी कहानी ये आती रहेगी, जो मर्जी बना लो, ठीक है ना। कुछ चीज़ें कई बार पॉसिबल नहीं होती वो एक अलग बात रहेगी, फिलहाल जो मर्जी ग्राफ बनाना चाहो वो ग्राफ बना सकते हो। तो कुछ खास खास ग्राफ हम लोग यहाँ देखेंगे अभी। अच्छा, यहाँ पे ग्राफ बनाने की ट्रिक थोड़ा सा मैंने बता दिया, how to draw a graph. जैसे कि अब मैं तुम लोगों से बोलता हूँ, यहाँ पे ज़रा बात को समझना, मैं यहाँ पर एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ कि कोई भी ग्राफ, मैं बोलूँ इन चारों में से कोई ग्राफ ड्रॉ करो तो उसका ग्राफ का शेप कैसा होगा, उसका ग्राफ का शेप कैसा होगा। तो देखो शेप किस चीज़ पर डिपेंड करेगा, जैसे अभी हम लोगों ने देखा था, बताता हूं मैं, अगर स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस है तो देखो हमको पता है अगर मेरा एनालाइट क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो जाहिर सी बात है उसका पीएच कुछ यहां रहेगा, ठीक है, और स्ट्रॉन्ग बेस से मैं उसको क्या कर रहा हूं, टाइट्रेट कर रहा हूं, तो धीरे धीरे ये बढ़ेगा और एकदम से फिर ऐसे करके, अच्छा स्ट्रॉन्ग बेस यानी जहां वैल्यू 12 होगी ना उसके पास ले जा करके इसको ऐसे कर दोगे, बन गया, ठीक है। वहीं अगर देखो ये है strong acid versus strong base, वहीं अगर वो बोल देता है दूसरा ले लेते हैं weak acid and strong base. अब वीक एसिड है तो यहां पर ये सात है, तो वीक एसिड लगभग कहां रहेगा, चार पांच छह, मतलब लगभग हम मान लेते हैं चार से ऊपर। तो देखो वीक एसिड के लिए हमें तीन से सात का बीच का, तीन और सात के बीच में, ठीक है ना, लगभग वैल्यू हम ले लेते हैं चार पाँच छः और सात, लगभग हम ले लेते हैं साढ़े पाँच के आसपास। तो साढ़े पाँच के आसपास मेरा इसका पीएच कुछ यहाँ कहीं रहेगा, यहाँ से स्टार्ट करेगा। और क्या है ये वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस, बेस तो स्ट्रॉन्ग ही है तो ये ऐसे न्यूट्रल होगा और ये कुछ ऐसा जा करके फिर ऐसा हो जाएगा। ये ग्राफ थोड़ा सा उठ जाएगा, ये ग्राफ थोड़ा सा क्या हो गया, उठ गया, क्योंकि जहां पे मेरा जब स्ट्रॉन्ग एसिड था तो ये ग्राफ मेरे पास कुछ ऐसा था। तो बुक्स में तुम्हें इस तरह से दो ग्राफ दिखाई पड़ेंगे, एक ओरिजिनल वाला स्ट्रॉन्ग वाला और एक वीक वाला। तो कंफ्यूज नहीं होना इस केस में, क्योंकि ये मेरे पास क्या स्ट्रॉन्ग बेस है तो मेरे जो पीएच की वैल्यू होती है वो थोड़ी सी एच से ज्यादा आ जाती है। कहानी डिस्कस करेंगे सारी अभी। तो बात समझ में आई, हम लोग कोई भी ग्राफ बना सकते हैं। जो एनालाइट है, अगर स्ट्रॉन्ग एसिड है तो उसका स्टार्टिंग पॉइंट जीरो से तीन के बीच में ले लो, वीक एसिड है स्टार्टिंग पॉइंट तीन से सात के बीच में ले लो, वीक बेस है, अब देखो वीक बेस की कहानी बता दूं मैं, क्या है ये वीक बेस, यानी कि यहां से ले लो हम लोग अच्छा सब मैंने यहाँ एसिड ले रखे हैं। अगर वीक बेस होगा तो देखो क्या होगा, वीक बेस का भी एक अभी बताता हूं मैं। वीक बेस होगा तो यहाँ पर क्या है मेरे पास, जो पीएच है वो क्या रहेगा, ऊपर से स्टार्ट करेंगे हम लोग, मान लो ये 12 है तो समथिंग मेरा वीक बेस कुछ यहाँ रहेगा 12 के आसपास, सॉरी स्ट्रॉन्ग बेस हो गया सात, सात से लेकर के छः, हम लोग कुछ यहाँ ले लेते हैं वीक बेस 11 और ये 10, तो वीक बेस का पॉइंट कुछ यहाँ आएगा और इसको मैं क्या कर रहा हूँ, न्यूट्रलाइज कर रहा हूँ एसिड से, तो ये धीरे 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 ऐसे आकर के और फिर ये ऐसे हो जाएगा, ग्राफ मेरा उल्टा हो जाएगा ना। पीएच वीक बेस, अगर वीक बेस मेरा अगर एनालाइट है तो स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ रहेगा और धीरे धीरे वो एसिड की तरफ बढ़ जाएगा। तो ग्राफ कैसे भी बना सकते हो, कोई टेंशन नहीं है, बात समझ में आ गई ना। थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो ये ग्राफ चुटकियों में समझ में आ जाएंगे। क्लियर है? चलें आगे। अब देखो वो चार टाइप में से हम धीरे धीरे, अब देखो इन चार पॉइंट में कुछ बातें सेम लिखनी है, समझ लो। Titration of HCl against NaOH। अच्छा यहाँ पर मैं एक चीज बता दूं तुम लोगों को, थोड़ा सा इजी रह जाएगा। स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का जो इक्विवेलेंस पॉइंट, इक्विवेलेंस पॉइंट कहाँ आया था, ये सात पे आ गया था, ठीक है। तो हर किसी का इक्विवेलेंस पॉइंट तुम्हें याद रख लो। स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का इक्विवेलेंस पॉइंट पीएच क्या था, सेवन था। स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस, जब एसिड स्ट्रॉन्ग होगा ना मेरे पास और ये बेस वीक हो गया तो ये थोड़ा सा बिलो सेवन आ जाता है। वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस तो ये थोड़ा सा अबव क्या आ जाएगा सेवन, ये वीक एसिड वीक बेस है, ये न्यूट्रल रहेगा, पीएच कितना आ जाता है सेवन आ जाता है। ये पॉइंट इसके याद रख लेना थ्योरी में लिखने के लिए। देखो वो सारी कहानी अभी लिखी हुई है। Strong acid analyte and strong base मेरा टाइट्रेंट हो गया। Titration of HCl against NaOH is the example of this type of titration. The curve of this titration is initially almost flat. हम लोग देख चुके हैं कैसा कर्व था, इनिशियली ऑलमोस्ट फ्लैट होता है, फिर ऐसा हो जाता है, फिर वापस से फ्लैट हो जाता है, ठीक है, almost flat but at equivalence point there is sudden change. Equivalence point पे सडन चेंज होता है in pH, that is curve almost straight. Curve जो होता है थोड़ा झुका दिया है, वो ऑलमोस्ट कैसा रहता है हम लोग पीछे देख चुके हैं, एक्चुअली कर्व थोड़ा सा बिल्कुल स्ट्रेट जैसा हो जाता है ना, स्ट्रेट रहता है। And finally again become flat, end point appear little, क्या है, strong acid and strong base, sorry end point appear यहां पर आएगा, ये गलत हो गया थोड़ा सा, इसको सही करेंगे। End point appear at pH seven, end point कहाँ आएगा, अच्छा सॉरी ये सही है। देखो इक्विवेलेंस पॉइंट सेवन पे आया था, बट जो एंड पॉइंट होगा वो हमें हल्का सा पीएच के ऊपर दिखाई पड़ेगा। वो जो मैंने बात लिखी थी वो इक्विवेलेंस पॉइंट की थी, जो एंड पॉइंट है कुछ थोड़ा सा एक्स्ट्रा डालना पड़ेगा हमें टाइट्रेंट, जिसकी वजह से वो सोल्यूशन क्या हो जाएगा, हल्का सा पीएच उसके ऊपर भाग जाएगा, तो लिटिल अबव पीएच सेवन आ जाएगा। ड्रॉ द ग्राफ, ग्राफ हम लोग ऐसा ड्रॉ कर देंगे, वैल्यू कुछ मन से चूज कर लोगे और उसको ड्रॉ कर दोगे। क्लियर होगी बातें, ठीक है।
Strong acid and weak base, strong acid है hydrochloric acid and ammonium hydroxide, इसका एग्जांपल हो गया। Curve has titration initially almost flat, देखो यहाँ पे फिर वही कहानी, फ्लैट होगा, but at equivalence point there is sudden change in pH, equivalence point में चेंज, पीएच में चेंज आता है। अच्छा, यहाँ एनालाइट कौन है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो कर्व मेरा यहीं से स्टार्ट होगा, बट बेस क्या है, वीक है। तो अगर मैं यहाँ सात मान लूँ और ये आठ मान लूँ, ये नौ मानूँ, ये दस मानूँ, तो ये कुछ ऐसा जा करके ना सात के बाद जाकर के, क्योंकि वीक है तो ये तुरंत ही ऐसे हो जाएगा, ग्यारह बारह तक जाएगा नहीं ये, ये <coughs> क्योंकि मेरा बेस क्या है, वीक है, तुरंत ही ऐसे हो जाएगा, ग्यारह बारह तक नहीं जाएगा। और क्योंकि ये मेरा एनालाइट स्ट्रॉन्ग एसिड है तो इसका जो एंड पॉइंट है वो हल्का सा कहाँ आता है, इसके नीचे की तरफ आएगा, सात से हल्का सा क्या रहता है, नीचे रहता है। ये बस बात याद रखनी है तुमको। ड्रॉ द ग्राफ, ग्राफ हम कुछ ऐसा ड्रॉ कर देंगे, अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, मैंने थोड़ा रफ बना दिया है, ठीक है ना, स्केल वगैरह से करके यहाँ पीएच लिखा जाएगा, ठीक है ना, अच्छे से ड्रॉ करना एग्जाम में। यहाँ पर क्या लिखा जाएगा, एमएल लिखा जाएगा, किसका, टाइट्रेंट का, ये सब अच्छे से लिखना एग्जाम में। यहाँ तो मैंने रफ कर दिया अभी। नेक्स्ट आगे देखते हैं, weak acid and strong base, इसका एग्जांपल देख लो, acetic acid C H three C O H and sodium hydroxide. Titration of HCl against NaOH is the example of this type of titration, ठीक है। Curve titration initially almost flat, ठीक है ना। अब मेरे पास एनालाइट क्या है, वीक एसिड है, वीक एसिड है ना, तो यानी कि ये सात है और यहाँ पे मेरा कुछ जो है, यहाँ तो पिछले बार मेरा यहाँ से स्टार्ट हुआ था, मैं कुछ यहाँ से स्टार्ट कर लूँगा, कहाँ से कहाँ तक, चार से लेके सात के बीच में कुछ यहाँ से स्टार्ट करूँगा और ये मेरे पास कुछ ऐसा हो जाएगा, है ना, हल्का सा मेरा कर्व ऊपर से स्टार्ट हो जाएगा। बेस स्ट्रॉन्ग है तो ये वैल्यू लगभग थोड़ा सा यहाँ पे सही कर लें इसको, स्ट्रॉन्ग बेस है तो लगभग मेरी बारह के बाद जाकर के ये वैल्यू फ्लैट होगी इस टाइप से। मेरे ख्याल से ग्राफ को ड्रॉ करने का समझ में आ गया होगा पैटर्न क्या है, ठीक है। इक्विवेलेंस पॉइंट पर सडन चेंज आता है तो एकदम लेवल आता है, ठीक है। इसका जो एंड पॉइंट आता है appear at weak acid and strong base, ठीक है ना। एंड पॉइंट जो आएगा अपीयर कहां पर होता है, एट सेवन। यहाँ पे इसको थोड़ा सा चेंज कर लेंगे, हम्म, ठीक है। स्ट्रॉन्ग बेस है तो हल्का सा अप अबव सेवन रहेगा, end point appear above seven, कहाँ आता है, अबव पीएच सेवन रहेगा, ठीक है। ड्रॉ द ग्राफ, यहां पर क्या कर लेंगे, ग्राफ को हम लोग ड्रॉ कर लेंगे। क्लियर है बातें। Weak acid and weak base, end point इसका पीएच कहाँ रहेगा, सेवन पर ही रहेगा। वही सारी कहानी, एसिटिक एसिड है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड है, सॉरी वीक बेस ये गलत हो गया है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड, ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला नहीं है, इसको बदल लेंगे यहाँ पर, दिस इज अमोनियम हाइड्रोक्साइड, पीछे लिया था हम लोगों ने N H four O H, ठीक है ना, ammonium hydroxide. Titration of this and this, ठीक है, सारी कहानी वही है। इनिशियली कर्व मेरा देखो दोनों वीक वीक हैं, तो ये अगर सेवन ले लें तो यहाँ से स्टार्ट करेगा और ये यहीं पे खत्म भी हो जाएगा इस तरीके से ना, दोनों वीक वीक हैं तो ग्राफ इसका थोड़ा छोटा बनेगा। तो मेरे ख्याल से ये ग्राफ ड्रॉ करने समझ में आ गए हैं किस तरह से करना है।
एप्लीकेशन की बात करें तो कुछ नहीं है, कुछ ड्रग्स के नाम याद कर लेने हैं। बार्बिट्यूरेट्स का डिटर्मिनेशन में हेल्प होता है, निकोटिनिक एसिड में, अमीनो एसिड के डिटर्मिनेशन में, एस्पिरिन के और बेंजोइक एसिड में। ठीक है, इसके बारे में चाहो थोड़ा बहुत बातें अपनी तरफ से ऐड कर सकते हो। क्लियर हो गया। मेन चीज यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि न्यूट्रलाइजेशन कर्व होते क्या है, तो उनको तुमको यहाँ पर इस तरीके से एक्सप्लेन करना रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास ये लेक्चर खत्म हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास नेक्स्ट टाइप का टाइट्रेशन, जिसे हम कहते हैं, सॉरी ये गलत लिखा हुआ, नॉन एक्वस टाइट्रेशन। क्या पढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट, हमारे पास क्या आ जाएगा, नॉन एक्वस टाइट्रेशन होगा हमारे पास हेडिंग। तो न्यूट्रलाइजेशन कर्व करने के बाद हमारे पास acid-base titration का कॉन्सेप्ट जो होता है वो खत्म हो जाता है। कभी मान लो कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन आ जाता है कि weak acid strong base titration को एक्सप्लेन करो, तो कुछ नहीं करना, शुरुआत से स्टार्ट करेंगे, उसमें टाइट्रेशन को तुम लोग एक्सप्लेन करोगे क्या होता है, उसमें इंडिकेटर को एक्सप्लेन करोगे क्या होता है, अगर लंबा क्वेश्चन है, फिर उसके न्यूट्रलाइजेशन कर्व को एक्सप्लेन कर दोगे, और इस तरीके से मेरे पास क्या होगा, वो वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का टाइट्रेशन पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ये मत सोचना कि पर्टिकुलर को हम कैसे लिखेंगे, टाइट्रेशन वर्ड आता है तो किसको लेकर के, बातें सारी वही है, प्रोसेस हमारी सारी वही है जो हम लोगों ने यहाँ सीखी है। क्लियर है? तो नेक्स्ट लेक्चर हमारे पास नॉन एक्वस टाइट्रेशन के ऊपर आने वाला है, ठीक है, जो कि अगला नेक्स्ट टाइप का टाइट्रेशन है। बहुत सिंपल है ये भी, बहुत, ये तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, ये तब भी थोड़ा सा समझने में था, इसमें बहुत ईजिली समझ में आएगा ये टॉपिक जो है अगला वाला। तो फिलहाल तुम लोगों को क्या करना है पता ही है, नोट्स बनाओगे खुद से और रिवाइज करोगे, जो पढ़ोगे, कोई डाउट है तो उसको कमेंट में मेरे को बताओगे, मैं कोशिश करूंगा उसको नेक्स्ट लेक्चर में लेने के लिए। कोशिश लेकिन यही करना कि सारे चैप्टर, सारे लेक्चर्स हैं वो सीक्वेंस में देखो तो बहुत अच्छे से चीज़ें तुम लोगों को समझ में आ जाएंगी। ओके, पढ़ोगे, चीज़ों को रिवाइज करोगे, ऑल द बेस्ट।